फ्रेंड्स, मैं हूं अलका और स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं बनाने जा रही हूं कढ़ाई पनीर। रेस्टोरेंट जैसी कढ़ाई पनीर अगर घर पर ही बन जाए तो उसकी तो बात ही कुछ और है। और अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से कढ़ाई पनीर की रेसिपी को शुरू करते हैं। कढ़ाई पनीर बनाने के लिए मैंने लिया है दो प्याज मीडियम साइज़ के, एक मीडियम साइज़ का टमाटर, एक मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च, एक प्याज। इस प्याज का हम ग्रेवी बनाएंगे, इस प्याज को हम फ्राई करेंगे। और मैंने लिया तीन सौ ग्राम पनीर, आठ से दस कली लहसुन की, एक इंच छोटा सा अदरक का टुकड़ा, थोड़े से गरम मसाले और थोड़ा सा सूखा मसाला, दो हरी मिर्च और पाँच से छः काजू। तो अब हम सबसे पहले गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसमें कढ़ाई रख देंगे। और हमने जो धनिया, सूखा और जीरा और दो काश्मीरी लाल मिर्च लिए है, उसे हम पहले रोस्ट कर लेंगे, जिससे हमारा कढ़ाई पनीर मसाला तैयार हो जाएगा। कढ़ाई हल्की सी गर्म हो चुकी है, हम इसमें मसाले को डाल देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। ये जब थोड़ा सा भुन जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे। मसाले भुन चुके हैं, अब हम इसे निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब मैं सेम कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल रही हूँ और इसमें हमने जो गरम मसाला लिया था वो डाल दूँगी। इसमें है पाँच से छः काली मिर्च, दो लौंग, दो इंच दाल चीनी का टुकड़ा और अब हम इसमें लहसुन, अदरक, काजू, हरी मिर्च, प्याज सब ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर जो हमने काट के रखा हुआ था, इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें मैं डालूँ डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक, ताकि टमाटर हमारा जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि हमें इसकी ग्रेवी बनानी है। टमाटर को सॉफ्ट होने में लगभग दो मिनट लगे हैं और टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो हम इसे निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इसका पेस्ट बनाएंगे। मैंने मसालों को निकाल लिया है और अब हम सेम कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे और हमने जो प्याज और शिमला मिर्च लिया था उसे फ्राई कर लेंगे। तो हमने पहले प्याज डाल दिया।
इसे थोड़ा सा भून लेंगे और अब हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। इसे भी करीब आधे सेकंड के लिए भून लेंगे। हम इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। तीस सेकंड हो चुके हैं और हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। जो हमने कढ़ाई मसाला भून के रखा था वो तैयार हो चुका है, उसका हम पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, हल्का सा दरदरा ही रखें, ज़्यादा पेस्ट उसको ना करें। और ये मसाले भी ठंडे हो चुके हैं, हम उसे भी ग्राइंड कर लेंगे। ध्यान रहे, हमें इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। ये देखिए, और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो चुका है, उसमें हम पेस्ट डाल देंगे जो हमने बना के रखा हुआ है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर और हमने जो मसाला बना के रखा हुआ था वो डाल देंगे इसमें। और हम इसमें ऐड करेंगे नमक और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए मसाला हमारा भुन चुका है। मसाले को जब तक भूनें जब तक इससे तेल अलग ना होने लगे और इससे अच्छी खुशबू ना आने लगे। और अब हम इसमें प्याज और शिमला मिर्च डाल देंगे जो हमने फ्राई किया हुआ था। इसमें हम पनीर भी ऐड कर देंगे। आप चाहे तो पनीर को भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने पनीर को फ्राई नहीं किया हुआ है। और अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। इसमें ज़्यादा ग्रेवी ना करें और इसे ढक देंगे। दस मिनट के लिए पकने देंगे लो फ्लेम पे। दस मिनट हो चुके हैं और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर दें। और लास्ट में इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच क्रीम। क्रीम नहीं है तो आप इसमें घी या बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने घर की बनी, घर की फ्रेश मलाई ली थी। इसे एक मिनट के लिए और ढक दें। बस हमारा कढ़ाई पनीर रेडी हो चुका है। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए गर्मा गर्म कढ़ाई पनीर हमारा तैयार हो चुका है। आप इसे रोटी के साथ, नान के साथ खाइए, ये आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye. Thanks for watching.